सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो पाखंड पर कबीर दास जी के कुछ दोहे। कबीर दास जी सिर्फ इंसानियत को ही अपना धर्म मानते हैं। कबीर दास जी ने समाज में व्याप्त पाखंडवाद का विरोध किया है। कबीर दास जी एक दोहे के माध्यम से कहते हैं कि दिन भर रोजा रहत है, रात हनत दे गाय, यह तो खून न बंदगी, कैसे खुशी खुदाए। कबीर दास जी उन लोगों पर व्यंग करते हैं जो दिन भर तो व्रत करते हैं, परंतु रात होते ही गाय को मारकर खा जाते हैं। कबीर दास जी कहते हैं कि मैं नहीं समझ पाया कि एक ऐसी खुशी है जिसमें किसी की हत्या करके ईश्वर प्रसन्न हो सकता है। कबीर दास जी जीवन में धैर्य धारण करने को कहते हैं। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचय सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। कबीर दास जी कहते हैं कि किसी भी काम को पूरा होने के लिए निश्चित समय लगता है, उससे पहले कुछ भी नहीं हो सकता। इसलिए हमें अपने मन में धैर्य रखना चाहिए और अपने काम को पूरी निष्ठा से करते रहना चाहिए। एक उदाहरण देते हैं कि यदि माली किसी पेड़ को सौ घड़ा पानी सींचने लगे तो क्या तो भी क्या उस पर तुरंत फल आ जाएगा? नहीं, तब भी उसे ऋतु आने पर ही फल मिलेगा। इसलिए हमें धीरज रखते हुए अपने कार्य को करते रहना चाहिए, समय आने पर फल जरूर मिलेगा। कबीर दास जी कहते हैं कि भगवान तो सबके हृदय में निवास करते हैं, उनको लोग मंदिर मस्जिद में खोजते रहते हैं। तो उनका कहना है कि कस्तूरी कुंडली बसै, मृग ढूढ़े बन माहि, ऐसे घटी घटी राम हैं, दुनिया देखे नाही। जिस प्रकार कस्तूरी मृग की नाभि में रहता है, लेकिन मृग अज्ञानवश उसे जंगल में खोजता फिरता है, उसी तरह सर्वशक्तिमान भगवान और आनंद मनुष्य के अपने अंतर हृदय में ही अवस्थित है। लेकिन अज्ञानी मानव सुख शांति की तलाश में बाहर अंदर घूमता रहता है, जो कि व्यर्थ है। कबीर भक्ति को आकर्षण दिखाकर लोगों के हृदय में शांति का संचार करना चाहते हैं।
पोथी पढ़ी पढ़ी जगमुआ, पंडित भया न कोई, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। कबीर दास जी क्या कहना है कि मोटी मोटी किताबें पढ़ने से कोई ज्ञानी नहीं हो सकता, जब तक वह ढाई अक्षर के इस प्रेम शब्द के बारे में न जान ले। जो ढाई अक्षर के इस शब्द को जान लेते हैं वही सच्चे ज्ञानी है। कबीर ने हमेशा आपस में प्रेम भाव से एक दूसरे को सम, समझने समझाने के लिए कहा, लेकिन अभी के परिवेश में हम प्रेम करना छोड़कर प्रेम से डरना सीख रहे हैं, और डरे भी क्यों ना। हम आज प्रेम प्रेम रहा कहाँ, व्यापार बन चुका है। हमें समझना होगा कि प्रेम न बारी उपजय, प्रेम न हाट बिकाए, राजा प्रजा जो ही रुचे, सिर दोष सिर दे सो ले जाए। कबीर एक ऐसा व्यक्तित्व जो धर्म जाति से परे ज्ञानी और ज्ञान की बात करते हैं, मानवता की बात करते हैं, ईश्वर के निराकार निराकार स्वरूप की और प्रेम की बात करते हैं। संत कबीरदास जी आजीवन समाज और लोगों के बीच व्याप्त आडंबरों पर कुठाराघात करते रहते हैं। वह कर्म प्रधान समाज समाज के पैरोकार थे, इसलिए इनकी रचनाओं में साप झलकती है लोक कल्याण के लिए तो मानो उनका समस्त जीवन ही न्यौछावर था। कबीरदास जी इतने निर्भीक थे कि स्वयं में सुधार के लिए अपनी निंदा करने वालों की भी सराहना करते हैं। निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। इस दोहे का अर्थ है कि स्वयं की निंदा करने वालों से कभी भी घबराना नहीं चाहिए, अपितु उसका सम्मान करना चाहिए, क्योंकि वह हमारी कमियां हमें बताते हैं, हमें उस कमी को दूर करने का प्रयास करना चाहिए। बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई, जो मन देखा आपना, मुझसे बुरा न कोई। इसका यह भावार्थ है कि वह सारा जीवन दूसरों की बुराइयां देखने में लगे रहे, लेकिन जब उन्होंने अपने खुद में झांक कर देखा तो पाया कि उनसे बुरा इंसान कोई भी नहीं है, क्योंकि स्वयं को छोड़कर वो सबकी बुराइयां ही तलाश रहे हैं, जो कि स्वार्थी और आत्ममुग्धता से भरे स्वभाव का परिचायक है। ठीक इसी तरह सभी लोग दूसरे के अंदर बुराइयां ही देखते हैं, परंतु खुद के अंदर कभी झांक कर नहीं देखते। अगर वह खुद के अंदर झांक कर देखे तो उन्हें पता चलेगा कि उनसे बुरा इंसान इस संसार में कोई है ही नहीं।
ऊँचे कुल का जन्मिया करनी ऊँची न होए, स्वर्ण कलश सुरा भरा साधु निंदा होए। अर्थात ऊँचे कुल में जन्म लेने के पश्चात भी अगर आपके कर्म अच्छे नहीं हैं, कर्म ऊँचे नहीं है, तो ये वही बात हुई जैसे जहर सोने के लोटा में भरा हो तो भी उसकी चारों ओर निंदा ही होती है। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या रामलला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।